सबसे पहले मशीन इंस्टॉल करने के लिए ये पूरा कंट्रोल पैनल है, उसमें से एक वायर निकला निकला है जो फोर कोर है। चार वायर निकले हैं इसके अंदर से, एक रेड, एक येलो, एक ब्लू और एक येलो और ग्रीन। ये न्यूट्रल है, आर, वाई और बी, और ये न्यूट्रल है। ऊपर एक एक्स्ट्रा वायर लगाया हुआ है जिसको अर्थिंग दिया हुआ है, बराबर। ये चारों वायर लग गए, आर, वाई, बी और न्यूट्रल। कहीं भी लगाने हैं, ये कनेक्टर में लगाए हैं, आप ऐसे एम सी बी के अंदर भी लगा सकते हो, आर, वाई, बी और न्यूट्रल। अर्थिंग लगाना जरूरी है, मॉइस्चर की वजह से कभी कभी थोड़ा लीकेज करंट बताता है। सबसे पहले कंट्रोल पैनल को समझ लेते हैं। ये मेन स्विच है जिसको एम सी बी बोलते हैं, इसको बंद कर दिया। शुरुआत करते हैं, मेन स्विच ऑन करते हैं, ये हीटर का स्विच ऑन करते हैं, ब्लोअर का स्विच ऑन करते हैं, कन्वेयर का स्विच ऑन कर देते हैं। ये टेम्परेचर एक सौ इक्यावन रखा है, एक सौ इक्यावन। इसको चेंज करना हो तो ये सेट वाला बटन है, सेट एंटर लिखा हुआ बटन है, उसको कंटिन्यूस प्रेस करके रखने का। फिर अप का एरो दबाएंगे तो यह अप टेम्परेचर जाएगा, डाउन वाला एरो दबाएंगे तो टेम्परेचर डाउन होगा। जो भी अप डाउन करना है वो सेट वाले बटन को कंटिन्यूस दबा के रखने का है और फिर प्लस या माइनस करने का है। ये छियालीस, उनतालीस, अड़तालीस अप जा रहा है, ये डाउन इक्यावन, बावन, forty seven. जो भी करना है इसको एंटर वाले को दबा के रखना है। दबा के रखेंगे तो ही अप डाउन वाला इफेक्ट आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। मेन स्विच चालू कर दी, हीटर की स्विच चालू कर दी, ब्लोअर की और कन्वेयर की। अभी कन्वेयर घूम रहा है। ब्लोअर की स्विच में एक केयर लेने की है, ये एरो लगाया हुआ है ब्लोअर की मोटर के ऊपर, उसी दिशा में ये ब्लोअर ऐसे घूमना चाहिए। जिस डायरेक्शन में एरो है उसी डायरेक्शन में मोटर घूमनी चाहिए, उल्टी घूमेगी तो श्रिंकेज नहीं मिलेगा, बराबर। अभी मशीन चालू हो गए हैं। मानो कि आपने एक सौ पचास डिग्री रखा है, उसमें आपने एक आर्टिकल रखते हैं, ये आर्टिकल रख दिया।
ये श्रिंक होके बाहर आया, लेकिन इसमें क्या होता है कि थोड़े थोड़े रिंकल्स आए हैं, तो क्या करना पड़ेगा, इसको टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा। टेम्परेचर थोड़ा बढ़ाएंगे। तो अभी एक सौ वन फोर्टी सेवन है तो उसको एक सौ साठ करेंगे, वन सेवेंटी फोर हो गया है, बराबर। तो वन सेवेंटी फोर के ऊपर एक बार ट्रायल लेंगे। उसको टेम्परेचर अप होने में थोड़ा समय लगेगा, पाँच मिनट जैसा। उसके बाद वन सेवेंटी फाइव आएगा तो दोबारा एक आर्टिकल डालेंगे। अभी वन सिक्सटी थ्री हो गए हैं टेम्परेचर। एक बार और आर्टिकल डाल के देख लेते हैं कैसा रिजल्ट मिलता है। अगर रिजल्ट बढ़िया मिल जाता है तो वही टेम्परेचर पे सब आर्टिकल करेंगे। अगर कोई आगे पीछे करना है तो अभी अपने को पता चल जाएगा। हाँ देखो, ये बिल्कुल बढ़िया रिजल्ट आ गया। तो वन सिक्सटी पे ये सब रोल श्रिंकेज हो जाएंगे। ये दूसरा भी डालते हैं, ये तीसरा भी डालते हैं। ये रोल जैसे ही बाहर आएगा यहाँ अटके अटकेगा। ये ट्रे के ऊपर आने के बाद ही लेना है रोल को, इसके बीच में ऐसे हाथ डाल के लेना नहीं है। ये ट्रे के ऊपर आए उसके बाद ट्रे के ऊपर से ही ऐसे लेना है। अगर मटेरियल फट जाता है, अगर मटेरियल फटता है तो उसको टेम्परेचर को यहाँ से कम कर सकते हैं। ये वन सेवेंटी फोर है, उसको कम करके लो नीचे वाला एरो दबाएंगे तो वन सिक्सटी फाइव कर देंगे, तो वन सिक्सटी फाइव पे रिजल्ट ले सकते हैं। अगर पूरा काम सब हो गया उसके बाद मशीन बंद करना है तो मशीन बंद करने के लिए सबसे पहले ये हीटर वाला स्विच है उसको बंद करना है, ऑफ करना है। हीटर ऑफ कर दिया, उसके बाद धीरे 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 ये ये दोनों कंटिन्यूस चालू रखने की, इसको चालू बंद करने की ज़रूरत नहीं है ब्लोअर और कन्वेयर को। मेन स्विच आखिर में बंद करेंगे जब ये मीटर का टेम्परेचर सेवेंटी सेवेंटी फाइव का टेम्परेचर बताएगा तब इसको बंद कर सकते हैं। इसके पहले बंद करेंगे तो ये जो रेड ट्यूब है सिलिकॉन की वो सब जल जाएगी। अगर कभी पावर का पावर कट होता है और जलती है तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जानबूझ के हर वक्त इसको बंद कर देने से सिलिकॉन ट्यूब खराब हो सकती है।
ये एक सौ सतहत्तर का टेम्परेचर है। अभी अपने स्विच बंद कर दिए हैं हीटर की, तो धीरे धीरे अभी डाउन हो रहा है, एक सौ छिहत्तर, एक सौ पचहत्तर ऐसा। अभी ये टेम्परेचर अस्सी आ गए हैं। अभी अपने पूरा मशीन बंद कर सकते हैं। ये मेन स्विच है, हमारी मेन स्विच बंद कर सकते हो या फिर आपका जो जहाँ से सप्लाई दिया हुआ है ये एम सी बी, कोई भी एक स्विच बंद करके छोड़ सकते हैं मशीन को। ये मेन एम सी बी जहाँ पे अपने वायर कनेक्शन लगाया हुआ है उसको बंद किया, या तो फिर मशीन का कोई भी एक बंद कर सकते हैं, या तो ये मशीन का बंद कर दिया। दोबारा जब चालू करना हो मशीन तो इसको दोबारा से चालू कर दिया, हीटर का स्विच चालू कर दिया, बस अभी मशीन का टेम्परेचर आ जाएगा तो अपना काम शुरू कर सकते हैं। और बंद करने के लिए सेम सिस्टम, हीटर का स्विच बंद करो, टेम्परेचर आ जाए तो मेन स्विच बंद करो। एक बार वायर का देख लेते हैं, आर वाई बी, और ये न्यूट्रल है, अर्थिंग नहीं है, अर्थिंग एक्स्ट्रा ऊपर लगाया हुआ है। वायर के ऊपर जो वायर लगाया हुआ है ग्रीन कलर का वो अर्थिंग है, उसको अर्थिंग में दे दिया हुआ है। और ये चार टोटल पांच वायर का सिस्टम हो गया। मशीन चालू करने का सिस्टम अगले वीडियो में हम देख चुके हैं। अभी इसमें एक टैप के लिए ये दोनों गाइडें दी हुई हैं दोनों साइड, जैसे आगे पीछे निकल नहीं जावे। ये टैप है, ऐसे तीन या चार एक साथ रख सकते हैं। इसको पकड़ के टेफ्लॉन बेल्ट के ऊपर रख दिया। ये सीधी ट्रे के ऊपर गिरेगी, तो ट्रे के ऊपर से ही लेनी है, अंदर हाथ डालने की जरूरत नहीं है। इधर ट्रे के ऊपर आए तब लेने की है। ये एक मोटर लगाया हुआ है जो हैवी ड्यूटी एसी मोटर है, और सर ऐसे श्रिंकेज हो जाएगा। ये गाइडें इसके लिए लगाई है कि कहीं अगल बगल में चली नहीं जाए टैप, इसके लिए। ये पीछे ट्रे है, इसके ऊपर आने के बाद ही मटेरियल लेना है। ये मोटर का डायरेक्शन देख लेना है, ये गलत घूमती होगी तो श्रिंक नहीं होगी। ये डायरेक्शन एरो के डायरेक्शन में ही घूमनी चाहिए मोटर। मशीन बंद करना है तो सबसे पहले मशीन बंद करना है तो सबसे पहले हीटर का स्विच ऑन ऑफ करना है। ये हीटर का स्विच ऑफ कर दिया, उसके बाद पूरा मशीन ऑफ करना है। तो ये जो एक सौ बयालीस डिग्री है वो अस्सी या नब्बे डिग्री टेम्परेचर आ जाना चाहिए।
अस्सी या नब्बे डिग्री टेम्परेचर आ जाए उसके बाद पूरा मशीन बंद कर सकते हैं। अगर पहले बंद कर दिया तो ये टेफ्लॉन का बेल्ट जलने का चांसेस रहता है। अगर ये कभी आगे पीछे होता है तो इसके लिए यहाँ सेटिंग दिया है, लेकिन नब्बे परसेंट केस में उसको घुमाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये सेटिंग दिया हुआ है इसको आगे या पीछे करने के लिए। कन्वेयर को एक ही जगह पे घूमेगा। मशीन बंद करने के लिए हीटर का स्विच बंद कर दिया है, अपने वेट कर रहे हैं। ये टेम्परेचर सौ के नीचे जाएगा, साठ, सत्तर, अस्सी आएगा तभी पूरा मशीन बंद करना है। ये टेम्परेचर धीरे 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 कम हो रहा है। ज़्यादातर कैलकुलेशन ऐसा होता है कि पी वी सी के लिए एक सौ पचास या एक सौ साठ के राउंड अबाउट टेम्परेचर पे श्रिंकेज हो जाता है। पोली वोली एक सौ चालीस से एक सौ पचास साठ के बीच हो जाता है। अगर एल डी श्रिंक करना है तो उसको दो सौ से दो सौ दस, दो सौ पंद्रह तक श्रिंक कर सकते हैं। लेकिन हर एक का अपने अपने तरफ से ट्रायल लेने का रहता है। जहाँ पे बढ़िया श्रिंकेज मिल जाए और बढ़िया रिजल्ट मिल जाए वहाँ पे उसको टेम्परेचर को छोड़ सकते हैं। मशीन में पूरे मशीन में गाइड दी हुई है। टेम्परेचर धीरे धीरे डाउन हो रहा है, वो साठ, सत्तर, अस्सी आएगा तब पूरा मशीन की मेन स्विच बंद कर सकते हैं। लेकिन जब तक ये सेवेंटी एटी नहीं आता है तब तक इसको बंद नहीं करते हैं। अगर सिलिकॉन ट्यूब है तो सिलिकॉन ट्यूब जल जाएगी, अगर टेफ्लॉन बेल्ट है तो टेफ्लॉन बेल्ट खराब हो सकता है। अभी टेम्परेचर अस्सी आ गया है, उसे बंद कर सकते हैं। मेन स्विच सेवेंटी एटी के बीच में आए तब बंद करना है। ये मेन स्विच बंद कर दिया, बराबर। तो अभी दोबारा मशीन चालू करना है तो मेन स्विच चालू किया, हीटर का स्विच चालू किया। अभी मशीन दस मिनट में काम करने के लिए रेडी हो जाएगा। यहाँ पे टेम्परेचर अपने रखा हुआ है कितना, एक सौ चौरासी, तो एक सौ चौरासी दिखाएगा तब काम चालू कर देने का। इसको सिर्फ प्रेस करते हैं तो कितना टेम्परेचर रखा है वो बताता है। अभी एक सौ चौरासी अपने रखा हुआ है, इसको छोड़ दिया तो ये सतहत्तर, छिहत्तर है, तो ये अभी जो टेम्परेचर चैम्बर के अंदर है वो शो कर रहा है। ये छिहत्तर वाला धीरे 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 बढ़ते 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 ये एक सौ चौरासी तक जाएगा। उसमें दस डिग्री प्लस या दस डिग्री माइनस जा सकता है। अपने एक सौ अस्सी रखा तो एक सौ साठ और एक सौ नब्बे, एक सौ सत्तर और एक सौ नब्बे के बीच टेम्परेचर आगे पीछे हो सकता है। दस डिग्री आगे पीछे इसके लिए रखते हैं कि टेम्परेचर कॉन्ट्रैक्टर के ऊपर ज़्यादा लोड ना पड़े।